दोस्तों नमस्कार, Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों ये जो तीन स्टॉक, जो तीन कंपनी में आप लोगों को अपडेट कर रहा हूं, ये इतनी बेहतरीन है कि इन्होंने जो पास्ट में परफॉर्मेंस किया है वो काफ़ी ज़ोरदार किया है और आने वाले जो फ्यूचर में करने वाले हैं वो काफ़ी एक्टिव मूवमेंट देखने को मिल रहा है। क्यों? क्योंकि उन कंपनियों की जो फाइनेंशियल कंडीशन है उसको देख के, ठीक है, और टेक्निकल जो कंडीशन है अभी हाल फिलहाल में उसको देख के तो यही लग रहा है कि ये स्टॉक अपने लिए काफ़ी शानदार होने वाले हैं और अपने पोर्टफोलियो के, ठीक है। तो ये तीनों स्टॉक को आप फोकस करके चल सकते हो। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit guru चैनल पे अगर आप नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों UPSTOX, ANGEL BROKING और एल एस ब्लू का डीमेट अकाउंट का लिंक दिया है, वहां पर जाइए, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन करिए और हमारे साथ Nifty, bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं हमारे फर्स्ट स्टॉक की छोटी सी फाइनेंशियल कंडीशन देखने। अब यहाँ पर आप देख सकते हो एनएससी बीएसई दोनों पे आपको कंपनी लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। कंपनी का आप मार्केट कैपिटल देखेंगे ना तो आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों करीबन साढ़े दस हजार करोड़ का, ठीक है। काफी शानदार है। स्टॉक का पी अर्निंग रेशियो देखेंगे तैंतीस दशमलव चार का। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ अठारह दशमलव दो परसेंट का है, ठीक है। करेंट मार्केट प्राइस बावन बिक का है, बावन बिक का लो। बुक वैल्यू देखेंगे ये भी काफी शानदार, ठीक है। और रिटर्न ऑन इक्विटी सोलह दशमलव एक परसेंट की और फेस वैल्यू दस रुपये पर इक्विटी शेयर की। मतलब दोस्तों देखा जाए ना तो इतनी चीज़ हमें काफ़ी इंटरेस्टिंग दिखी है। देन उसके साथ अगर देखेंगे तो यहाँ पर ये दो चीज़ हमें काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रही है, ठीक है। तो जिसके बेसिस पे कंपनी का जो मोमेंटम है हमें आगे काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगा। कंपनी का नाम अगर मैं आप लोगों को बताता हूँ गोदरेज एग्रोवेट। गोदरेज ग्रुप की ये कंपनी मार्केट में दोस्तों काफ़ी बड़ा बिजनेस जमा के बैठी हुई है। लगभग अगर देखें ना तो देखिए oil palm dairy and product, ठीक है, जो फूड की पैकेजिंग होती है वो, और एनिमल का जो फीड मतलब जो जानवरों का खाना रहता है वो ये कंपनी बनाती है, ठीक है। क्रॉप प्रोडक्शन मतलब जितनी भी फसल रहती है दोस्तों उनकी कटाई भी करती है, ठीक है, उस पर रिसर्च और उसका डेवलपमेंट करती है। मतलब बहुत सारा, मतलब दोस्तों लगभग इसके पास बहुत सारे बिजनेस है। तो यहाँ पर कंपनी का हर बिजनेस आगे ग्रोथ करने में क्या है, सक्षम रखता है, ठीक है। तो इसका परफॉर्मेंस देखते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो गोदरेज एग्रोवेट को। गोदरेज एग्रोवेट की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों आज एक परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। आज का परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे पाँच सौ इक्यावन रुपये पे ये स्टॉक ओपन होता है, पाँच सौ पचपन का हाई लगाता है और पाँच सौ अड़तीस रुपये का लो लगाता है। देखा जाए ना तो स्टॉक में हमें करीबन दोस्तों सत्रह अठारह पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हो स्टॉक का जो बावन वीक का हाई है पाँच सौ छियानवे रुपये बीस पैसे, बावन वीक का लो दोस्तों तीन सौ पचास रुपये पाँच पैसे। देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हमें बावन वीक का हाई और बावन वीक का लो देखने को मिल रहा है। लास्ट पाँच दिन का अगर परफॉर्मेंस देखते हैं तो स्टॉक में डेढ़ परसेंट की तेजी है। लास्ट एक महीने की बात करता हूँ करीबन नौ साढ़े नौ परसेंट की। लास्ट छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों साढ़े पाँच परसेंट की। और लगभग मैं अगर एक साल का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ इस कंपनी का तो आप देख सकते हो छियालीस परसेंट का। और लास्ट अगर पाँच साल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो कंपनी दोस्तों दो हज़ार सत्रह में ही मार्केट में आई थी, जब से आई है जब से थोड़ा सा हमें गिरावट देखने को मिल रहा है इस कंपनी को। तो दोस्तों गोदरेज एग्रोवेट एक अपने कम कॉस्ट पे मिलने वाला ये स्टॉक है, तो इसको जरूर मैं आप फोकस में रख के चल सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब अपन चलते हैं सेकेंड स्टॉक के ऊपर। अब दोस्तों अगर आप सेकंड कंपनी देखेंगे, ये भी आपको एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टेड मिलेगी, ठीक है। अगर मैं आपको बताता हूँ इसका कंपनी का मार्केट कैपिटल चौवन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ का देखने को मिल रहा है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। स्टॉक का पीई अर्निंग रेशियो देखेंगे तो लगभग आप पचपन का मान के चल सकते हो, ठीक है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ अट्ठाईस परसेंट का है, रिटर्न ऑन इक्विटी बीस दशमलव नौ परसेंट का देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू दोस्तों तीन सौ साठ का, करेंट मार्केट प्राइस तैंतीस सौ इकतालीस, बावन बिक का है, बावन बिक का लो। अब देखिए बुक वैल्यू कहां पर है और स्टॉक बुक वैल्यू से दस गुना ऊपर ट्रेडिंग कर रहा है, तो यह हमारे लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि स्टॉक का जो पी अर्निंग रेशो है वो भी काफ़ी बेहतरीन है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, वो भी बेहतरीन है। और रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए लगभग आप इक्कीस परसेंट मान के चल सकते हो, ये हमारे लिए काफ़ी बेहतरीन चीज़ है इस कंपनी में, ठीक है। क्योंकि कंपनी का जो नाम है ना, आप देख सकते हो क्या है, कंपनी का नाम है ग्लैंड फार्मा लिमिटेड, एक फार्मा कंपनी है दोस्तों। और अभी तो आप लोगों को पता है फार्मा कंपनियों का परफॉर्मेंस कितना जोरदार चल रहा है, क्योंकि ये कंपनी का जो बिजनेस है ना दोस्तों साठ कंट्रियों में फैला हुआ है, तो हमारे लिए भी काफ़ी अच्छी बात है। Then दोस्तों ग्लैंड फार्मा का अगर परफॉर्मेंस देखें, ठीक है, तो आज ये स्टॉक में साढ़े पाँच परसेंट की हमें गिरावट देखने को मिली। अगर आप देखेंगे तो स्टॉक दोस्तों तैंतीस सौ तीन रुपये पे ओपन होता है, चौंतीस सौ साठ रुपये का हाई लगाता है, मतलब दोस्तों डेढ़ सौ पॉइंट हाई लगाता है। Then उसके बाद फिर हाई से हमें गिरावट देखने को मिलती है, ठीक है, इकतीस सौ बत्तीस रुपये के आसपास। मतलब स्टॉक में देखें ना तो करीबन तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट हमें तो ईजिली देखने को मिल रहा है आज की डेट में। अब लास्ट पाँच दिन में देखिए स्टॉक में दोस्तों करीबन बारह साढ़े बारह परसेंट का तेजी, लास्ट एक महीने में आप देख सकते हो लगभग पच्चीस छब्बीस परसेंट का। लास्ट अगर मैं छः महीने की बात करता हूँ, लास्ट छः महीने में इक्यावन परसेंट की तेजी। लास्ट एक साल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों लगभग तिहत्तर चौहत्तर परसेंट की तेजी। लास्ट पाँच साल में अगर आप कंपनी का परफॉर्मेंस देखेंगे तो कंपनी मार्केट में दो हज़ार बीस से ही आई हुई है, तो दोस्तों लगभग एक साल का ही परफॉर्मेंस आप पकड़ के चलेंगे ग्लैंड फार्मा का। तो दोस्तों आप लोगों के लिए ये भी काफ़ी अच्छी बेहतरीन पिक हो सकती है, क्योंकि दोस्तों फार्मा सेक्टर तो अभी पता है आप लोगों को कि कोविड नाइन्टीन के कारण ये सभी फार्मा कंपनियों के लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी कि कुछ ना कुछ करके दोस्तों अगर कोविड वैक्सीन बना लेती हैं कंपनियां या उन्हीं वैक्सीनों की दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो कंपनियों की किसी ना किसी करके दोस्तों जो बिजनेस है, जो हमारी कंपनी थी फार्मा कंपनी, ठीक है, वो भी अब यहाँ पर जिंदा होते देखने को मिल रही है। क्योंकि आप लोगों ने देखा कि डॉक्टर रेड्डी ने कितनी छोटी सी कंपनी के साथ अपनी जो स्पुतनिक वी वैक्सीन है उसको मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए टाई अप किया है। वो कंपनी का दोस्तों कुछ भी अंश नहीं था, लेकिन दोस्तों अब वो कंपनी यहाँ पर मूवमेंट करते देखने को मिल रही है और आने वाले दिनों में भी वो काफ़ी अच्छा सेल्स ग्रोथ करके अपना रेवेन्यू जनरेट करेगी। तो इसीलिए दोस्तों फार्मा सेक्टर पर अभी आप अच्छा खासा फोकस कर सकते हो और ग्लैंड फार्मा पे खास करके।
दोस्तों सेकंड स्टॉक जो थर्ड कंपनी है, थर्ड स्टॉक है, वो N S C B S E दोनों पे वो भी आपको लिस्टेड मिलेगा। उन्नीस हज़ार आठ सौ इकसठ करोड़ का कंपनी का market capital, P earning ratio देखेंगे बयालीस दशमलव चार का, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की मैं बात करता हूँ पच्चीस दशमलव सात परसेंट का, रिटर्न ऑन इक्विटी की मैं बात करता हूँ दोस्तों उन्नीस दशमलव तीन परसेंट का, बुक वैल्यू मात्र चार सौ सात रुपये का, बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो, करंट मार्केट प्राइस और फेस वैल्यू। आप देखिए बुक वैल्यू आपने देखिए मात्र 400 और स्टॉक का बावन बिग का हाई देखिए, ठीक है। रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करता हूँ उन्नीस दशमलव तीन परसेंट की, देखा जाना तो काफ़ी इंटरेस्टिंग आप लोगों को देखने को मिल रहा है। अगर आप ये तीनों स्टॉक को खरीद के भूल जाते हो ना दोस्तों, जब याद आएगा ना, जब देखना आपको प्रॉफिट में दिखेगी तीनों कंपनियाँ। क्यों? क्योंकि कंपनी है ही ऐसी। ये कंपनी का नाम है कोफोर्ज लिमिटेड, एक मिड कैप IT company है, ठीक है। ये मिड कैप IT कंपनियों का परफॉर्मेंस तो आप लोगों को पता है कितना तगड़ा, और मिड कैप IT company में ये सबसे स्ट्रॉन्ग कंपनी दोस्तों, मतलब आप मान के चल सकते हो मिड कैप IT company की ये लीडर है, ठीक है। ये जैसा बोलेगी वैसी सभी कंपनियां करेगी मार्केट में, ठीक है। तो कोफोर्ज लिमिटेड को आप जरूर में फोकस में रख के चल सकते हो। चलो इसका परफॉर्मेंस भी देखते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो कोफोर्ज लिमिटेड, ठीक है, लगभग आज डेढ़ परसेंट की तेजी देखने को मिली स्टॉक में। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लगभग बत्तीस सौ सतहत्तर रुपये पिचहत्तर पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, तैंतीस सौ उनसाठ रुपये चालीस पैसे का यहाँ पर लो हाई लगा था और बत्तीस सौ पैंसठ रुपये का हमें लो देखने को मिला था। Then उसी के साथ साथ आप देखेंगे बावन बिग का ही अभी हाल फिलहाल का ही दोस्तों पैंतीस सौ चौवालीस रुपये का और बावन बिग का लो अठारह सौ अस्सी रुपये का, ठीक है। देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हो स्टॉक में हमें डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। लास्ट एक महीने में आप देखेंगे स्टॉक में सोलह परसेंट की तेजी। लास्ट छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ सैंतीस परसेंट की। लास्ट एक महीने की मैं बात करता हूँ एक महीने में छाछठ परसेंट की। लास्ट पाँच साल का अगर परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो कंपनी दोस्तों पहले एन आई I T technology के नाम से जानी जाती थी, लेकिन अभी उसको कोफोर्ज लिमिटेड के नाम से कर दिया है। तो जिसके लिए इसका जो पास्ट का परफॉर्मेंस था दोस्तों वो हमें देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर आप ओवरऑल का भी परफॉर्मेंस देखेंगे ना तो आपको काफ़ी तगड़ा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कोफोर्ज लिमिटेड को दोस्तों जरूर आप फोकस में रखिए। IT कंपनियों का भी परफॉर्मेंस जोरदार चल रहा है और खास करके मिड कैप कंपनियों का। तो कोफोर्ज लिमिटेड एक मिड कैप कंपनी है, तो जिसके कारण दोस्तों इस कंपनी का परफॉर्मेंस हमें काफ़ी जोरदार देखने को मिल सकता है लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो जो तीनों कंपनी आप लोगों को अपडेट किए दोस्तों बेस्ट एंड बेस्ट है, ठीक है। अपने से भी टेक्निकल फंडामेंटल रिसर्च करिए, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को सीखने के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल सकती है, तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया उसको भी सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे दोस्तों हम आप लोगों को वहाँ पर इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। तो फिर आप वीडियो को क्लोज करते हैं। Thank you दोस्तों।